दोस्तों, अगर आपके iPhone Me mobile data se instagram nahi chal raha hai तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। फिक्स करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आप ये इंश्योर कर लीजिए कि आपका जो डाटा है वो बचा हुआ है, एक डेढ़ जीबी जो भी मिलता है वो बचा है। अगर बचा है और स्पीड सही आ रही है, अदर सभी ऐप्स पे चल रहा है बट इंस्टाग्राम पे नहीं चल रहा है, तो आप करेंगे क्या, आप सिंपली एक बार स्लाइड डाउन करिए और फ्लाइट मोड लगा दीजिए। फ्लाइट मोड लगाने के बाद हटा दीजिए और फिर जाइए इंस्टाग्राम पर और देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। नहीं सही हुई फिर भी तो क्या करेंगे, अब चले जाइए आप ऐप स्टोर पे। ऐप स्टोर में जाने के बाद यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करिए, नीचे की ओर स्लाइड डाउन करिए और देख लीजिए यहाँ पे इंस्टाग्राम का अपडेट तो नहीं आया हुआ है। अगर इस टाइप से इंस्टाग्राम का अपडेट आया हुआ है तो अपडेट पे क्लिक कर दीजिए, ये अपडेट हो जाएगा। जब पूरी तरह से अपडेट हो जाए तो उसके बाद आप सिंपली इंस्टाग्राम को ऑन करके चालू करके देख लीजिए आपका प्रॉब्लम, आपकी प्रॉब्लम जो है वो फिक्स हुई कि नहीं। अगर फिर भी प्रॉब्लम नहीं सही होती है तो फिर आप क्या करेंगे, आप सिंपली अपने iPhone में पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन साथ में दबाएंगे। दबाते ही दिखाएगा इस टाइप से स्लाइड टू पावर ऑफ का ऑप्शन, स्लाइड कर दीजिए, आपका आईफोन स्विच ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। उसके बाद पावर बटन दबा करके आप फिर से इसको चालू कर लीजिए और चालू करने के बाद अपना इंस्टाग्राम चला करके देखिए, आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इन केस फिर भी कोई ना कोई प्रॉब्लम आई रही है तो फिर आप क्या करेंगे, आप जाएंगे सेटिंग्स में, करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल, जनरल पे क्लिक करेंगे, नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे, ट्रांसफर और रीसेट आईफोन पे क्लिक करेंगे, रीसेट पे क्लिक करेंगे, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे अपना पासकोड डाल दीजिए और उसके बाद फिर से आपसे जो है कंफर्म करेगा कि आप रीसेट करना चाहते हैं नेटवर्क सेटिंग्स, तो आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। आपका आईफोन ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, फिर से चालू हो जाएगा, ठीक है, और रीसेट हो जाएगी नेटवर्क सेटिंग्स और उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।